हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। देखिए इस चैनल में हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि Physics का Mock test नंबर सेवन, अगर Physics का mock test number one two three four five six अगर आप नहीं देखें तो उसे जाकर देखें। देखिए यहाँ पे previous year का भी क्वेश्चन है और जो एग्जाम में आपके आने वाले क्वेश्चन है उसमें भी इसी प्रकार के इसमें क्वेश्चन डाले गए हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन सबसे पहले देखेंगे Physics का Mock test नंबर सेवन है। Mock test नंबर सेवन में सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। देखिए यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही कराए जा रहे हैं जो आपके एग्जाम में बिल्कुल देखने को मिलेंगे। यदि देखिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन हम लोग देखते हैं सबसे पहले, यदि एक आदर्श स्टेप अप यानी एक आदर्श यानी स्टेप, स्टेप अप ट्रांसफार्मर की आउटपुट एवं इनपुट क्रमशः चालीस हज़ार वाट एवं चौवालीस हज़ार वाट हो तो इसकी दक्षता मतलब क्षमता क्या होगी। तो सबसे पहले इसका फॉर्मूला जो होता है हम लोग बता दें, आउटपुट बटा आउटपुट बटा इनपुट इंटू आउटपुट बटा इनपुट इंटू हंड्रेड, इसका ये फॉर्मूला आता है। जब हम लोग आउटपुट और इनपुट रखेंगे, आउटपुट यानी निर्गत शक्ति बटा निवेशित शक्ति इंटू हंड्रेड, तो आउटपुट देखिए हम लोग का दिया हुआ है चालीस हज़ार वाट और इनपुट हम लोग का दिया है चौवालीस हज़ार वाट इंटू हंड्रेड। जब हम इसे कैंसिल आउट करेंगे, जब इसे देखिए थ्री जीरो से थ्री जीरो कट गया, जब इसे हम लोग कैंसिल आउट करेंगे इसका हो गया ट्वेंटी, यहाँ पर हो गया ट्वेंटी वन, और जब इसे हम लोग कैंसिल आउट करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा, आप खुद से कैंसिल आउट कर लीजिएगा, इसका जो आंसर आ जाएगा नाइनटीन पॉइंट नाइन परसेंट। इसका जो आंसर आएगा नाइनटीन पॉइंट, यानी आपका जो ए नंबर है वही सही होगा। देखिए इसका डायरेक्ट फार्मूला से बनता है आउटपुट बटा इनपुट इंटू हंड्रेड या निर्गत शक्ति बटा निवेशित शक्ति इंटू हंड्रेड। जब इसे आप कैंसिल आउट कीजिएगा तो इसका जब आंसर आएगा nineteen point ninety point nine percent. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, एक चोक कुंडली की प्रतिबाधा, एक चोक कुंडली की प्रतिबाधा अठारह ओम है एवं इसका प्रतिघात सत्रह ओम है, तो चोक कुंडली का प्रतिरोध होगा। तो चोक कुंडली का प्रतिरोध क्या होगा? देखिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि आर बराबर होता है, जेड बराबर होता है sorry root under R square plus XL का स्क्वायर, प्रतिबाधा इक्वल टू, देखिए जेड बराबर होता है, जेड बराबर root under R square plus XL का स्क्वायर। तो देखिए हम लोग का दिया है एक चोक, एक चोक कुंडली की प्रतिबाधा अठारह ओम है एवं इसका प्रतिघात, जो इसका प्रतिघात है वो सत्रह ओम है, तो चोक कुंडली यानी चोक कुंडली का प्रतिरोध होगा, चोक कुंडली का प्रतिरोध।
देखिए जेड का जो मान दिया हम लोग का, जो जेड का मान दिया वो दिया हम लोग का एटीन। तो सबसे पहले eighteen equal to root under R का जो, आर का जो मान दिया आर स्क्वायर, आर का मान हम लोग को निकालना है, आर स्क्वायर प्लस एक्सएल का जो मान दिया है वो कहाँ, एक्सएल का जो दिया है प्रतिघात का वो दिया है सत्रह ओम, तो सत्रह का स्क्वायर करेंगे। देखिए यहाँ पर एक जो कुंडली का प्रतिबाधा अठारह ओम है, यानी जेड का मान अठारह दिया है और आर का मान हम लोग को फाइंड करना है और जिसका चोक कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करना है और प्रतिघात सत्रह ओम दिया है। तो अठारह ओम इसका अठारह प्रतिघात प्रतिबाधा हम लोग को जो दिया है वो अठारह दिया है। तो एटीन का स्क्वायर हम लोग जब करेंगे इस रूट में से निकालेंगे तो एटीन का स्क्वायर, एटीन का एटीन का स्क्वायर इक्वल टू जब रूट से हम लोग बाहर निकालेंगे तो आर का आर स्क्वायर प्लस सेवनटीन का स्क्वायर। तो फिर हम इसको जब एटीन का स्क्वायर माइनस सेवनटीन का square equal to R square लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए A square minus B square, इसको फार्मूला पर इस तरह भी शॉर्टकट, देखिए शॉर्टकट बनाने के लिए आपको आराम से इसको फार्मूला पर तोड़ देना है। एट स्क्वायर प्लस सेवनटीन का जो स्क्वायर है, अठारह का स्क्वायर माइनस सत्रह का स्क्वायर है, A square plus B square पर हम लोग जब तोड़ेंगे तो अठारह प्लस सत्रह माइनस अठारह, अठारह माइनस सत्रह इक्वल टू आर स्क्वायर. जब इसे हम लोग फाइंड करेंगे तो अठारह में सत्रह गया वन और ये सब इसे जोड़ेंगे तो thirty five, R square equal to thirty five. तो जब आर स्क्वायर हटेगा तो रूट थर्टी फाइव होगा, तो जो इसका रूट थर्टी फाइव ओम यानी आर का जो मान आएगा वो रूट थर्टी फाइव ओम होगा। तो इसका जो आंसर ए होगा वो राइट होगा। सबसे पहले हम लोग इसका फॉर्मूला हमको याद रखना पड़ेगा कि जेड स्क्वायर बराबर root under R square plus XL का स्क्वायर। तो जब हम लोग यहाँ से आर फाइंड करेंगे तो देख सकते हैं कि आर किस तरह फाइंड हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, किसी स्पर्शिया किसी स्पर्शिया धारा मापी में वन बटा रूट थ्री एम्पियर की धारा सिक्सटी डिग्री का विक्षेप उत्पन्न करता है तो इसका परिवर्तन गुणांक कितना होगा, उसका परिवर्तन गुणांक कितना होगा। तो देखिए इसका फॉर्मूला होता है आई बराबर I equal to K tan theta. तो आई का जो मान हम लोग को परि, उसका परिवर्तन गुणांक निकालना है, यानी हम लोग को के का मान फाइंड करना है। तो सबसे पहले के का फाइंड करेंगे तो आई का जो मान दिया है वन बटा रूट थ्री बराबर के टेन थीटा का जो मान दिया है टेन सिक्सटी का मान होता है रूट थ्री। तो जब हम लोग रूट थ्री को इधर रूट थ्री में इंटू कर देंगे तो के का मान जो निकलेगा वन बटा थ्री एम्पियर। सो आंसर आपका जो आंसर होगा वन बाई थ्री एम्पियर होगा। तो आपका आंसर जो होगा बी will be right हो जाएगा। देखिए इसका आराम से हम लोग आई बराबर के टेन थीटा से मान निकालेंगे। आई का मान दिया हुआ है वन बटा रूट थ्री, सिक्सटी डिग्री दिया है, थीटा का मान के का मान हम लोग को फाइंड करना है, परिवर्तन गुणांक निकालना है। तो आई बराबर के टेन थीटा होता है, तो इसका मान हम लोग फाइंड करेंगे तो इसका आंसर आएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, यदि 99 ओम यानी निन्यानवे ओम प्रतिरोध वाले एक संटित गैल्वेनोमीटर होकर गैल्वेनोमीटर से होकर मुख्य धारा एक प्रतिशत ही प्रवाहित होता है तो शंट का प्रतिरोध ज्ञात करें। देखिए ये आपके एसएसआर में पूछा गया previous year क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे इसका जो फॉर्मूला होता है आई जी यानी गैल्वेनोमीटर में धारा बराबर आई जी बराबर एस बटा S plus G into I, इसका ये फॉर्मूला होता है। तो इसमें बोल रहा है कि 99 ओम प्रतिरोध वाले एक संटित गैल्वेनोमीटर यानी जी का जो मान दिया वो 99 दिया हुआ है, मुख्य से होकर मुख्य धारा का एक प्रतिशत यानी ही प्रवाहित होता है, यानी जो गैल्वेनो, गैल्वेनोमीटर में है उसमें जो धारा का मान प्रवाहित होता है वो आई का एक प्रतिशत, तो आई का एक प्रतिशत ही प्रवाहित होता है तो आई का वन प्रतिशत कितना होगा, वन बटा हंड्रेड इक्वल टू एस बटा एस प्लस जी का मान जो मान दिया है वो दिया है नाइन्टी नाइन इंटू आई। तो आई से आई हम लोग इसको काट देंगे तो देखिए यहाँ पे ninety nine, ninety nine plus S into hundred S हो जाएगा। तो हंड्रेड एस में से एस माइनस करेंगे तो नाइन्टी नाइन एस निकलेगा। देखिए यहाँ पे आपको दिखा दे रहे हैं, यहाँ पे आपका ninety nine S equal to ninety nine, तो एस का जो मान हम फाइंड करेंगे ये एस है यानी शंट है, शंट का जो प्रतिरोध निकलेगा वो निकलेगा वन ओम। आप इसे आराम से फाइंड करेंगे, I G equal to S बटा S plus G into I. I का जो मान है, आई का धारा का मान, वो गैल्वेनोमीटर में उसका एक प्रतिशत ही प्रवाहित होता है। तो इसे हम लोग काट दिए तो इसका आंसर आया जो आया वो होगा वन ओम। तो वन ओम जो आंसर है वो होगा आपका ए will be right. आप आराम से इसे फाइंड कर लीजिएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक अनावेशित संधारित्र को एक बैटरी से आवेशित करके उसे क्यू आवेश दिया जाता है तो उष्मा के रूप में व्यय हुई ऊर्जा होगी। तो देखिए व्यय हुई ऊर्जा आपको पता होगा, इसका तीन चार फॉर्मूला आता है, यू बराबर हाफ क्यू स्क्वायर बटा two C, half C B square. तो उसमें रिलेशन हम लोग देखेंगे तो जो सही रिलेशन होगा वो होगा आपका ए होगा। आप देखिए कैसे होगा, हम लोग पता है यू बराबर हाफ क्यू स्क्वायर, सॉरी हम लोग इसे हाफ सी बी स्क्वायर से फाइंड करेंगे, half C B square, C बराबर क्यू बाई we होता है तो सी बराबर क्यू बाई we होता है वन बाई सी बराबर क्यू बाई we. अब we square है तो एक वी से भी कट गया था क्यू we by two, तो इसका जो आंसर होगा ए होगा राइट। देखिए इसमें तीन चार फॉर्मूला बनता है, हाफ क्यू स्क्वायर बटा टू सी होता है, हाफ सी बी स्क्वायर, एक और फॉर्मूला होता है, तो आप इसे आराम से रिलेट करके लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक संधारित्र को एक बैटरी द्वारा आवेशित किया जाता है, एक संधारित्र को एक संधारित्र को बैटरी द्वारा आवेशित किया जाता है जिसके बाद में विच्छेदित कर दिया जाता है। अब दोनों प्लेटों के बीच एक परावैद्युतांक गुटखा प्रविष्ट कराया जाए तो जिसके फलस्वरूप प्लेटों में आवेश की कमी तथा इनके बीच विभवांतर में वृद्धि होती है। बी नंबर होगा प्लेट के बीच विभवांतर में वृद्धि संग्रहित ऊर्जा में कमी होती है, प्लेटों पर आवेश प्रभावित नहीं होता है। या सी होगा प्लेट के बीच विभवांतर में कमी संग्रहित ऊर्जा में कमी होती है परंतु प्लेटों में आवेश में परिवर्तन नहीं होता है। या डी होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। अब आंसर सी कैसे होगा बताते हैं। देखिए जब उसमें गुटखा हम लोग प्रविष्ट करेंगे, जब उसमें गुटखा हम लोग प्रविष्ट करेंगे तो हम लोग को पता है सी का मान, कैपेसिटर का मान बढ़ जाएगा, यानी धारिता हम लोग का बढ़ जाएगा। सी बराबर क्यू बाई we. तो धारिता जब कभी बढ़, धारिता कब बढ़ेगा? जब विभव का मान कम होगा। जब हम लोग भी कम करेंगे तभी ना धारिता का मान बढ़ेगा और क्यू होगा कांस्टेंट। तो इसका जो आंसर होगा होगा सी। और देखिए आपको एक बात बता दें, यू बराबर क्यू स्क्वायर बटा टू सी, यू बराबर क्यू स्क्वायर बटा टू सी भी फार्मूला होता है। तो जब धारिता इसका ज़्यादा होगा तो इसका संचित ऊर्जा जो है वो भी कम होगा, या नीचे जब ज़्यादा ज़्यादा से हम लोग डिवाइड करते हैं ऊपर में तो ऊपर जो मान आता है वो कम आता है। तो यू बराबर क्यू स्क्वायर बटा टू सी, यानी धारिता है ज़्यादा, जब धारिता ज़्यादा से छोटा छोटा में भाग देंगे तो जाहिर सी बात है कि जो आएगा वो कम ही होगा। इस डायरेक्ट प्रोपोर्शनल है, देखिए वन बटा यू बराबर क्यू स्क्वायर बटा टू सी, यानी धारिता ज़्यादा है इसीलिए इस संचित ऊर्जा का मान भी कम होगा। तो इसलिए इसका आंसर हो जाए सी होगा। प्लेटों के बीच विभवांतर में कमी होगी, यानी सी बराबर क्यू बाई we, विभवांतर में कमी होगी, संग्रहित ऊर्जा में कमी होती है, लेकिन आवेश में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो answer C will be right. सात नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए आप इंग्लिश में भी इसे पढ़ लीजिएगा, अगर हिंदी इंग्लिश दोनों पढ़ेंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा। एक बल्ब को पहले डीसी धारा व बाद में एसी धारा जोड़ा जाता है जाता है, अधिक तीव्रता से चमकेगा। A DC current is added to a bulb and later AC current will shine more intensely. तो इसका जो आंसर होगा वो बोल रहा है कि जब एक पहले जब एक बल्ब को डीसी से जोड़ा जाता है बाद में फिर एसी से जोड़ा जाता है तो किसकी तीव्रता अधिक होगी? तो दोनों में उसकी तीव्रता बराबर होगी। आप एसी से जोड़िए तो या डीसी से जोड़िए तो दोनों की तीव्रता बराबर होगी, क्योंकि उसका वाट तो एक ही होगा। मान लीजिए फाइव फाइव वाट का है तो फाइव वाट का होगा, फाइव वाट का है तो एसी से भी उतना ही ऊर्जा लेगा और डीसी से भी उतना ही ऊर्जा लेगा। फैराडे का नियम संरक्षण के मतलब फैराडे का जो नियम है किस कंजर्वेशन पे बेस्ड है? तो फैराडे का जो नियम है वो इसका आंसर होगा डी, ऊर्जा कंजर्वेशन पर बेस है। Faraday law is the result of conservation of energy. Next देखते हैं, अनंत लंबाई के एक पतले सरल रेखीय चालक में धारा आई प्रवाहित होती है तो चालक के किसी बिंदु पर चुंबकीय प्रेरण होगा। देखिए चालक के किसी बिंदु पर चुंबकीय प्रेरण होगा शून्य होगा। अब कैसे होगा, देखिए आप लोग को बायो सावर्ट नियम आप लोग को पता होगा, म्यू नॉट बटा फोर पाई म्यू नॉट बटा four pi I into delta N sine theta बटा आर स्क्वायर, आप लोगों को पता है। तो बोला चालक के उसी बिंदु पर, यानी मान लीजिए ये चालक है, अब इसी बिंदु पर लेंगे तो यहाँ पर थीटा का मान तो जीरो डिग्री आ रहा है, तो थीटा का मान जब जीरो डिग्री आ गया तो साइन जीरो का मान होता है जीरो, तो साइन जीरो का मान जीरो होगा तो इसका जो इसमें चुंबकीय प्रेरण बिंदु पर चुंबकीय प्रेरण कोई भी चुंबकीय प्रेरण नहीं होगा, तो इसलिए इसका आंसर होगा बी। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं टेन नंबर। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में एक आवेशित कण के मार्ग की वक्रता त्रिज्या समानुपाती होती है। तो आप लोगों को पता है आर बराबर एम बी बटा क्यू बी। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में एक आवेशित कण की मार्ग की वक्रता त्रिज्या समानुपाती होता है संवेग के, एम बी क्या होता है पी, तो कण के संवेग के। So answer B will be right. Next देखते हैं हम लोग, समान प्रकार के आवेश युक्त दो चालकों को एक चालक तार द्वारा जोड़ा जाता है, इन पर आवेश की मात्रा में कोई परिवर्तन होगा यदि समान प्रकार के आवेश युक्त दो चालकों को एक चालक द्वारा जोड़ा जाता है। Two conductor with the same type of charge are connected by a conductor wire. There, there will be no charge in the amount of charge on of them if they have the same potential, they have the same amount of capacity, they have the same capacity, they have the same shape. देखिए यहाँ पे इंग्लिश थोड़ा यहाँ पे मिस्टेक हो गया है। इनका विभव समान है या इन पर आवेश की मात्रा समान है, इनकी धारिता समान है या इनकी आकृति समान है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा they have the same potential, यानी जब इसका विभव समान होगा, जब इसका विभव समान होगा तभी इसमें दो समान प्रकार के आवेश युक्त दो चालकों को एक चालक द्वारा जोड़ा जाता है तो इन पर आवेश की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होगा। यानी जब विभव समान होता है तभी आवेश की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो ग्यारह का जो आंसर होगा वो होगा ए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं twelve number question. Twelve number question देखेंगे, पूर्ण आंतरिक परिवर्तन दिखाई पड़ना संभव है जब प्रकाश किरण जाती है। देखिए पूर्ण आंतरिक परिवर्तन की घटना तभी होती है जब, जब प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है। तो सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है यानी वायु से वायु के कांच में या वायु से पानी में, पानी से कांच में या कांच से पानी में। तो जो इसका आंसर होगा हम बताते हैं इसका आंसर होगा डी। देखिए कांच, जो कांच है वो डेंसर है और जो पानी है कांच से थोड़ा रेयर होता है, यानी थोड़ा इससे इसका जो अपवर्तनांक होता है कांच का वो पानी से ज़्यादा होता है। तो कांच का जो अपवर्तनांक हुआ वो सघन हो गया और पानी का अपवर्तनांक यानी जो उसका रिफ्रेंडिक्स इंडेक्स जो होता है वो कम हो जाता है पानी का। तो कांच का ज़्यादा हुआ इसलिए इसका जो सघन माध्यम से विरल सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाने का इसका कंडीशन होता है। जब जब पूर्ण आंतरिक परिवर्तन दिखाई पड़ने का संभव तभी होता है जब प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है। तो देखिए कांच से जब पानी में जाएगी तभी ये कंडीशन देखने को मिलेगा। वायु के कांच में यानी वायु तो विरल हो गया और कांच सघन हो गया, वायु से पानी में वायु भी जो है पानी से विरल हो गया, पानी से कांच में पानी भी जो है कांच से विरल हो गया, यानी कांच डेंसर ज़्यादा हो गया। तो कांच से पानी में यानी कांच जो है वो ज़्यादा सघन है और पानी की अपेक्षा, तो इसका आंसर होगा डी। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में देखेंगे कांच से वायु में जा रहे प्रकाश के लिए क्रांतिक कोण न्यूनतम होगा। तो क्रांतिक कोण न्यूनतम होगा कब, किसका क्रांतिक कोण कम होगा? देखिए इसका जो वायु कांच से वायु में जा रहे प्रकाश के लिए क्रांति कोण न्यूनतम होगा बैंगनी के लिए। अब बैंगनी के लिए कैसे होगा, क्योंकि बैंगनी देखिए सबसे पहले तो हम लोग जाते हैं लाल रंग का प्रकाश का तरंग दैर्ध्य, लाल रंग का जो प्रकाश का तरंग दैर्ध्य होता है वो ज़्यादा होता है और बैंगनी का कम होता है। तो बैंगनी का, और आप लोगों को पता है कि जो अपवर्तनांक डायरेक्ट प्रोपोर्शनल व्युत्क्रमानुपाती होता है लेमडा यानी तरंग दैर्ध्य के, आप लोग पता है कि तो तरंग दैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होता है, क्या होता है अपवर्तनांक। तो देखिए बैंगनी रंग का अपवर्तनांक कम है तो इसलिए इसका बैंगनी रंग का अपवर्तनांक कम है, तो सॉरी बैंगनी रंग का जो तरंग दैर्ध्य है वो कम है, इसलिए इसका अपवर्तनांक होगा वो अधिक होगा। तो अपवर्तनांक अधिक होगा तो हम लोग को पता है कि म्यू बराबर वन बटा साइन सी, साइन सी यानी क्रांतिक कोण, जो क्रांतिक कोण है वो है किसके लिए न्यूनतम होगा। तो साइन सी जो होता है, साइन सी हम लोग जब निकालेंगे इक्वल टू वन बटा म्यू, म्यू तो ज़्यादा हो गया क्योंकि म्यू सम व्युत्क्रमानुपाती वन बटा लेमडा के, तो बैंगनी रंग का जो तरंग दैर्ध्य होता है वो कम होता है। तो जब तरंग दैर्ध्य कम होगा तो इसका अपवर्तनांक ज़्यादा होगा, अपवर्तनांक ज़्यादा होगा, देखिए यहाँ से दो तीन फार्मूला से रिलेशन निकालना पड़ेगा तो हम लोग को पता चलेगा। अपवर्तनांक जब कम होगा तभी जब अपवर्तनांक सॉरी जब तरंग दैर्ध्य कम होगा तो इसका अपवर्तनांक अधिक होगा, अपवर्तनांक अधिक होगा तो इसका जो क्रांतिक कोण से रिलेशन करेंगे म्यू बराबर वन बटा साइन सी, तो साइन सी इधर आ गया और जो वन बटा म्यू है, म्यू क्या होगा अपवर्तनांक इसका अधिक है, तो जब अपवर्तनांक अधिक है, अधिक में से हम लोग ऊपर भाग देंगे तो इसका जो बैंगनी रंग का जो विचलन आएगा वो कम आएगा, बैंगनी रंग का क्रांति कोण का मान जो होगा वो कम होगा, इसलिए इसका आंसर होगा डी, क्योंकि अपवर्तनांक बढ़ गया है, हम लोग को पता है साइन सी बराबर वन बटा म्यू, अपवर्तनांक ज़्यादा है तो नीचे जब अपवर्तनांक ज़्यादा है तो इसका क्रांति कोण का मान कम होगा, अगर अपवर्तनांक नीचे कम होता है तो क्रांति कोण का मान अधिक होता है, तो इसलिए इसका आंसर होगा डी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दो समतल दो समांतर दो समांतर दर्पण के बीच देखी जा सकने वाली प्रतिबिंबों की संख्या है। The number of reflection that can be seen between the plenary mirrors, यानी प्लेन मिरर्स। तो दो समतल दर्पण, देखिए दो समतल दर्पणों के बीच, मान लीजिए ये दो समतल दर्पण है, इनके बीच देखने जा सकने वाली प्रतिबिंबों की संख्या देखिए इनके बीच जो थीटा है वो है जीरो डिग्री है, इनके बीच कोई भी एंगल नहीं बन रहा है। तो 360 बटा थीटा का मान कितना है, जीरो डिग्री। जब इसे हम लोग डिवाइड करेंगे तो जब किसी संख्या में जीरो से डिवाइड देते हैं तो उसका जब आंसर आएगा वो होगा अनंत। तो देखिए दो समांतर दर्पण के बीच देखी जा सकने वाली प्रतिबिंबों की संख्या होगी अनंत। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, दो समांतर दर्पण जो परस्पर 60 डिग्री पर झुके हुए हैं के बीच एक विद्युत बल्ब रखा जाता है तो बने हुए प्रतिबिंबों की संख्या होगी। तो देखिए 360 बटा सिक्सटी जब इसे हम लोग काटेंगे तो सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स। देखिए यह क्या है, सम संख्या। जब सम संख्या आता है तो उसमें से एक माइनस कर देंगे, उसी में उसी की उसी वही प्रतिबिंबों की संख्या निकलेगी। तो 360 बटा थीटा माइनस वन कर देंगे। तो मान लीजिए 360 बटा सिक्सटी है तो सिक्सटी से हम लोग डिवाइड की तो इसका छः आया और छः में से एक हटा दिए तो इसका हो गया फाइव। तो जब प्रतिबिंबों की संख्या होगी वो होगी फाइव। तो answer B will be right. Fifteen number sixteen number हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, इंद्रधनुष बनता है, rainbow is formed from refraction and deflection, scattering and refraction, diffraction and reflection या रिफ्लेक्शन एंड रिफ्लेक्शन। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए, अपवर्तन व विक्षेपण से इंद्रधनुष बनता है refraction and deflection. Next question हम लोग देखेंगे, विराम अवस्था से गतिशील होकर कोई वस्तु का त्वरण 16 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाता है तो वस्तु द्वारा दो सेकंड में तय की गई दूरी का परिकलन कीजिए। इसका डायरेक्ट हम लोग जो काइनामेटिक्स का जो फार्मूला होता है, न्यूटन का जो नियम होता है, एस बराबर U T plus half G T square, half A T square से हम लोग एस बराबर U T plus half A T square. जब इसे हम लोग फाइंड करेंगे तो इसका दूरी निकालना है हम लोग को। एस बराबर प्रारंभिक वेग तो जीरो होता है तो जीरो, जीरो में इसे इंटू करेंगे तो जीरो हो गया। हाफ ए का मान जो दिया है सोलह दिया है और टी का मान दिया है दो दिया है, तो दो दूनी चार, तो दो दूनी चार सोलह दूनी बत्तीस, यानी इसका जो आंसर आएगा वो होगा ए थर्टी टू मीटर। ये बहुत बेसिक सवाल है, आराम से आप बना सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सा कथन सही है। निश्चित सीमा के अंदर प्रतिबल विकृति के समानुपाती होता है, इसे हुक का नियम कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए आपके एक्स Y Group में इस तरह का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं क्योंकि इसमें समय लगता है थोड़ा पढ़ने में और इसमें कंफ्यूजन भी क्रिएट होता है। सीमा के अंदर प्रतिबल एवं विकृति के अनुपात को प्रत्यास्था गुणांक कहा जाता है। पिंड के प्रति एकांक विस्तार परिवर्तन को विकृति कहा जाता है या उपयुक्त सभी। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा डी। ये सारे कंडीशन, तीनों कंडीशन सत्य हैं, इसलिए इसका आंसर डी होगा।
नेक्स्ट हम लोग देखेंगे <clears throat> ninety number question, which of the following is correct. इसमें ही बताना है कि इसमें से कौन सा सही है। तो देखिए बोल रहा है पृष्ठ पृष्ठ तनाव के कारण ही द्रव की छोटी बूंद स्वतः गोलाकार होती है, यह भी बात सही है। किसी द्रव का पृष्ठ तनाव इसके ताप में वृद्धि करके अथवा इसमें कोई डिटर्जेंट जैसे अल्कोहल, साबुन आदि मिलाकर कम किया जा सकता है, यह भी बात सही है। सी नंबर बोलता है किसी द्रव का पृष्ठ तनाव जितना अधिक होगा द्रव का क्षेत्रफल उतना ही कम होगा, ये भी सही है। तो इसका आंसर होगा डी, यानी तीनों कंडीशन सही है। आप लोग इसे पढ़िएगा और समझ लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन। देखिए ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन जो बोल रहा है कि एक स्प्रिंग में एम द्रव्यमान के पिंड लटकाने पर उसकी आवृत्ति एन वन है। देखिए ये एन वन है। यदि स्प्रिंग की लंबाई को आधा कर दिया जाए तो उसकी पिंड, उसी पिंड द्वारा उत्पन्न आवृत्ति एन टू होगी, यानी एन टू का मान पूछ रहा है। तो सबसे पहले हम लोग को हम आपको बता दें टी बराबर two pi root under mu upon K होता है। के जो है स्प्रिंग का कांस्टेंट है, हम लोग को इस सबसे नहीं लेना देना है। Two pi root under mu upon K बोल रहा है इस, जब स्प्रिंग की लंबाई को आधा कर दिया जाए तो देखिए तो इसका पहले सबसे तो इसकी आवृत्ति होगी। तो आवृत्ति के लिए हम लोग जब टी का वन बाई आवृत्ति के लिए जब हम लोग इस फार्मूला को चेंज करेंगे तो वन बटा टू पाई हो जाएगा इसका रूट अंडर के अपॉन म्यू पलट जाएगा। जब पलटेगा तो बोल रहा है कि जब इसकी लंबाई को आधी कर देंगे तो देखिए आपको पता है कि जब लंबाई को म्यू अपॉन के, जब हम लोग लंबाई को आधा करेंगे तो देखिए जो स्प्रिंग का कांस्टेंट डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होता है वन बाई एल के, यानी जब लंबाई को हम लोग आधा करेंगे ये व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी स्प्रिंग के लंबाई में कमी करते हैं, स्प्रिंग की लंबाई बढ़ाएंगे तो उसका जो स्प्रिंग नियतांक है वो घटता है। तो देखिए जब एल पे हम लोग एल आधा कर देंगे यानी एल हाफ करेंगे, तो जब एल हाफ करेंगे तो एल हाफ करने के बजाय आप लोग का जो एल हाफ करेंगे तो यहाँ पे देखिए टू जो आएगा वो ऊपर चल जाएगा, यानी के का मान जो हो गया समानुपाती हो गया टू के, यानी रूट जो टू है उसका जो कांस्टेंट है स्प्रिंग का नियतांक है वो दो गुना बढ़ जाएगा। तो जो इसका आंसर होगा देखिए तो के के जगह पे हम लोग दो रख देंगे, एन बराबर वन बटा two pi root under K के जगह पे जब हम लोग टू रखेंगे, टू रख दिए तो देखिए यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि जब जो हम लोग का आंसर आ रहा है एन टू बराबर वो रूट दो गुना बढ़ जाएगा, root two into N one. N one जो है वो आपका एन वन जो है वो आपका अंडर रूट में नहीं है। तो देखिए एन टू बराबर root under two N one. सबसे पहले हम लोग इसका फार्मूला देखें कि एन बराबर टी बराबर two pi root under mu upon K होता है। जब इसे हम आवृत्ति में चेंज करेंगे तो इसका समय है, जब इसे आवृत्ति में चेंज करेंगे तो सारा उलट जाएगा। उलट जाने के बाद होगा जो के है वो के हो चला जाएगा ऊपर और म्यू आ जाएगा नीचे। हम लोग को इससे देख के से हम लोग को रिलेशन देखना है, बाकी किसी से नहीं देखना। तो ये डायरेक्ट प्रोपोर्शन बराबर हो गया के का रूट के के, तो के जो होता है के व्युत्क्रमानुपाती होता है वन बटा एल के। तो जब इसमें जब हम इसको आधा करेंगे तो जाहिर सी बात है इसका कांस्टेंट बढ़ेगा, के का मान बढ़ेगा। तो के का मान जब बढ़ेगा तो इसकी आवृत्ति भी बढ़ेगी। तो जो आवृत्ति बढ़ेगी तो एन टू बराबर जो हो गया वो root two into N one हो जाएगा। तो answer B A will be आपका राइट हो जाएगा, आपका जो ए है वो राइट हो जाएगा। आप इसे आराम से फाइंड कर लीजिएगा। टी बराबर two pi root under mu upon K होता है। जब इसको आवृत्ति में चेंज करेंगे तो आवृत्ति बराबर होता है वन बाई टी, तो एन वन बाई टी इसको करेंगे तो यह उलट जाएगा, टू पाई बराबर के बटा म्यू हो जाएगा। तो हमको के यहाँ पर हम लोग को के से देखना है, के में क्या बोल रहा है, कांस्टेंट से रिलेशन यहाँ पर देखना है, और जब इसे फाइंड करेंगे तो इसका answer A will be right. Next देखते हैं सरल आवर्त गति में जो राशि नियत रहती है वह है विस्थापन, आवर्तकाल, गतिज ऊर्जा या स्थितिज ऊर्जा। देखिए इसमें जो आवर्तकाल है वही कांस्टेंट होता है, नियत रहता है। गतिज ऊर्जा आपको पता है कि बढ़ता घटता है और स्थितिज ऊर्जा भी घटता बढ़ता है। गतिज ऊर्जा आपका एक्सट्रीम, जो एक्सट्रीम पॉइंट पे स्थितिज ऊर्जा क्या होती है, अधिक होती है और गतिज ऊर्जा कम होती है। और जो मीन पोजीशन पे होता है उसमें गतिज ऊर्जा अधिक होती है और स्थितिज ऊर्जा कम होती है। और विस्थापन जो होगा वो W बराबर F बराबर माइनस के एस, इसी को रिस्टोरिंग फोर्स कहते हैं, जो सरल आवर्त गति में इस पे लगता है। The amount that remains constant in simple periodic motion is displacement, displacement, periodic kinetic energy या पोटेंशियल एनर्जी। तो इसका आंसर होगा पीरियोडिक यानी आवर्तकाल। नेक्स्ट देखते हैं सरल वेग और त्वरण के बीच कालांतर, यानी सरल आवर्त गति में सिंपल हार्मोनिक मोशन में वेग और त्वरण के बीच जो कालांतर होगा वो कितना होगा। तो सबसे पहले आपको इसको फार्मूला याद होगा तो आप आराम से फाइंड कर सकते हैं। सबसे पहले इसके सिंपल हार्मोनिक मोशन का जो फार्मूला होता है वाई बराबर ए साइन ओमेगा टी होता है, ए साइन ओमेगा टी होता है। तो जब हम लोग इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो इसका भी का मान मिलता है, यानी टी के रिस्पेक्ट में जब इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ए बराबर बी बराबर A omega cos omega T. जब कॉस ओमेगा टी को हम लोग चेंज करते हैं साइन में तो भी बराबर A omega A omega sine omega T plus pi by two ये होता है। और जब इसे ए का मान हम लोग निकालते हैं तो A omega square sine Pi omega t plus pi होता है, ओमेगा टी प्लस पाई होता है। तो देखिए हम लोग को एक्सेलरेशन में और जो वेग है ये दोनों में हम लोग को कालांतर बताना है। तो इसमें ओमेगा टी प्लस पाई आ रहा है और इसमें omega t plus pi by two आ रहा है। तो pi minus pi by two करेंगे तो इसका जो पाई में पाई में से पाई बाई टू माइनस करेंगे तो इसका कालांतर जो निकलेगा वो होगा पाई बाई टू। तो इसका जो आंसर होगा वो हो गया ए पाई बाई टू। ऐसे आप याद भी कर सकते हैं, वाई बराबर ए साइन ओमेगा टी, भी का मान भी निकालेंगे तो ए ओमे A omega cos omega T, तो भी का मतलब निकालेंगे तो A omega sine omega t plus pi by two. इसी तरह ए का भी निकालेंगे तो A omega square, A omega square sine omega t plus pi आता है। जब इसे आप निकालेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा कि इसका कालांतर कितना होता है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे आदर्श गैस के लिए दाब प्रसार गुणांक व आयतन प्रसार गुणांक होता है। For ideal gas the pressure diffusion coefficient and volume diffusion coefficient होगा A are equal, are not equal, are zero, none of these. तो इसका जो होता है वो बराबर होगा। आदर्श गैस के लिए दाब प्रसार गुणांक व आयतन प्रसार गुणांक बराबर होता है। नेक्स्ट देखते हैं सर्वार्थ सार्वत्रिक गैस नियतांक यानी यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट का एसआई मात्रक क्या होता है। यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट का एसआई मात्रक जो होता है वो होगा joule per mole per kelvin. So answer C will be right. देखिए यहाँ पे आपको सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, previous year भी क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। अगर आप mock test नंबर जो पहला mock test नंबर जो आपके चैनल इस चैनल पे अपलोड किए गए हैं English का, Physics का, तो उसे जाकर आप लोग देखिए। देखने के बाद आपको पता चलेगा कि हाँ क्वेश्चन कैसा है, क्वेश्चन क्या इसी तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं या आने की संभावना है। अगर आपको इस वीडियो, यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, और जिससे कि सबसे अगर हम वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पहुँच, आपके पास पहुँचे। तो देखिए इस चैनल को आप लोग देखिए, वीडियो को देखिए, पढ़िए। चलिए हम यहाँ पे समाप्त हुआ, हम लोग का जो 24 नंबर क्वेश्चन है वो भी समाप्त हो गया। आप आराम से पढ़िए, आप लोग का एग्जाम आराम से क्वालिफाई हो जाएगा। चलिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।